Hello friends, welcome to jk agriculture classes. इस वीडियो में आप सभी को जीव विज्ञान से संबंधित क्वेश्चन बताएंगे। इसमें टॉपिक फर्स्ट कंप्लीट करेंगे, जिसमें वनस्पति विज्ञान और उसकी शाखाएं से रिलेटेड क्वेश्चन बताएंगे। यह वन लाइनर क्वेश्चन होंगे जो प्रत्येक परीक्षा में एक से दो क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। इसमें हम आप सभी को वो प्रश्न बताएंगे जो प्रीवियस ईयर्स में पूछे जा चुके हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, वनस्पति विज्ञान यानी कि Botany के जनक कौन है? तो यह थियोफ्रेस्टस हैं। इसी प्रकार biology यानी कि जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो वह अरस्तु हैं। नेक्स्ट है Botany, जिसे हिंदी में वनस्पति विज्ञान कहते हैं, शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? तो यह ग्रीक भाषा से हुई है। आपको बता दें जिसमें लॉजी लगा होता है सारे शब्द ग्रीक भाषा से आते हैं, जबकि कल्चर वाले सारे वर्ड लैटिन भाषा से आते हैं। नेक्स्ट है हिस्टोरिया प्लांटेरम पुस्तक के लेखक हैं, तो यह पुस्तक के लेखक थियोफ्रेस्टस हैं, जिन्हें वनस्पति विज्ञान का पितामह कहा जाता है। इन्होंने यह पुस्तक लिखी है। और इसी प्रकार एक क्वेश्चन और आता है, हिस्टोरिया प्लांटेरम के जगह पे हिस्टोरिया एनिमेलिया पुस्तक के लेखक हैं, तो वह अरस्तु हैं। यहाँ एनिमेलिया अगर लिखा हो तो उसके लेखक अरस्तु हो जाते हैं, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है। नेक्स्ट है वह विज्ञान जिसका संबंध जीवधारियों से के अध्ययन से है तो उसे क्या कहते हैं? तो वह जीव विज्ञान उसे कहा जाता है। नेक्स्ट है पर्यावरण का अध्ययन जीव विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत होता है? तो वह पारिस्थितिकी के अंतर्गत किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फूलों के संवर्धन के विज्ञान को क्या कहते हैं? तो इसे फ्लोरिकल्चर कहते हैं। इसे याद करने के लिए आप इस प्रकार इसे रिलेट कर सकते हैं, जैसे फ्लावर से होता है फ्लोरिकल्चर और फ्लावर से फूल होते हैं। नेक्स्ट है डेंड्रोलॉजी। डेंड्रोलॉजी का संबंध किससे है? तो झाड़ियों के अध्ययन से है। इसे याद करने के लिए आप रिलेट कर सकते हैं, जैसे झाड़ियों एवं वृक्षों से डंडे बनाए जाते हैं और डंडे से डेंड्रोलॉजी, इस प्रकार इसे आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है पुष्पों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो इसे एंथोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसमें जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। इसे शब्द से ही रिलेट कर सकते हैं, जैसे कि जीवाश्मों का अध्ययन जीवाश्म वनस्पति विज्ञान में किया जाता है या शब्द से ही रिलेट होता है। नेक्स्ट है इसकी मेन शाखाएं बताएंगे, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन एक से दो प्रत्येक ईयर में पूछे जाते हैं। इससे पहला क्वेश्चन है, यानी पहला जो शाखा है वह एग्रोस्टोलॉजी है। इसमें घासों का अध्ययन किया जाता है। इसे रिलेट करने के लिए एग्रोनॉमी से इसे रिलेट कर सकते हैं। एग्रोनॉमी फसल विज्ञान है, इसमें फसलों का अध्ययन किया जाता है और घासों का अध्ययन करने के लिए एग्रोस्टोलॉजी का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है एनाटोमी। एनाटोमी में आंतरिक संरचना का अध्ययन किया जाता है। किसी जीव की आंतरिक संरचना का अध्ययन एनाटोमी में किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एंथोलॉजी। एंथोलॉजी में पुष्पों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बैक्टीरियोलॉजी। बैक्टीरियोलॉजी में जीवाणुओं का अध्ययन किया जाता है। जैसा कि आपको पता है जीवाणुओं को इंग्लिश में बैक्टीरिया कहा जाता है और बैक्टीरिया का अध्ययन किसमें किया जाता है? वो बैक्टीरियोलॉजी में किया जाता है। इसे शब्द से ही रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है biology. Biology में ब्रायोफाइटा का अध्ययन किया जाता है। इसमें ब्रायो लिखा है, ब्रायो से ब्रायोफाइटा या biology याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है कैसिडियोलॉजी। इसमें पादप के रोगजन्य एवं गांठों और पादप कैंसर का अध्ययन किया जाता है। इसे भी आप याद कर लें, इसके लिए कोई ट्रिक नहीं है। नेक्स्ट है साइटोलॉजी। साइटोलॉजी में कोशिकाओं का अध्ययन किया जाता है। इसे आसानी से याद कर सकते हैं क्योंकि कोशिका को इंग्लिश में सेल कहा जाता है, सेल से साइटोलॉजी, इस प्रकार इसे याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है डेंड्रोकोनोलॉजी। डेंड्रोकोनोलॉजी में वृक्षों की आयु का अध्ययन किया जाता है। जैसा कि आपको बता चुके हैं कि डेंड्रोलॉजी में वृक्षों एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है। इस प्रकार इसे रिलेट कर सकते हैं जो डेंड्रोकोलॉजी में वृक्षों की आयु का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है डेंड्रोलॉजी। डेंड्रोलॉजी में वृक्ष एवं झाड़ियों का अध्ययन किया जाता है, जो पहले से ही बता चुके हैं क्योंकि डंडा से डेंड्रोलॉजी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है इकोलॉजी। इकोलॉजी में पौधों के वातावरण के संबंध में इसका अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है इकोनॉमिक Botany. इकोनॉमिक Botany में आर्थिक महत्व वाले पौधों का अध्ययन किया जाता है। इकोनॉमिक मीन होता है आर्थिक और Botany मीन्स होता है पौधे, तो इस प्रकार इसे रिलेट कर सकते हैं और याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है एम्ब्रियोलॉजी। एम्ब्रियोलॉजी में युग्मकों के निर्माण, निषेचन, भ्रूण के परिवर्धन का अध्ययन करना एम्ब्रियोलॉजी कहलाता है। एम्ब्रियो भ्रूण का इंग्लिश वर्जन होता है एम्ब्रियो। भ्रूण को इंग्लिश में एम्ब्रियो कहा जाता है और एम्ब्रियो से एम्ब्रियोलॉजी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है एथेनोबोटनी। एथेनोबोटनी में आदिवासियों द्वारा पादप के उपयोग का अध्ययन किया जाता है। अर्थात जो आदिवासी थे वो किस प्रकार फलों का खाया करते थे, किस प्रकार पौधों का उपयोग किया करते थे अपने भोजन के रूप में, उसका अध्ययन एथेनोबोटनी में किया जाता है। जैसे कि आदिवासी का फेवरेट जो फ्रूट था वो कंदमूल फल था और उसका अध्ययन करना एथेनोबोटनी में आता है। नेक्स्ट है इवालुएशन। इवालुएशन में सजीवों के विकास का प्रक्रम का अध्ययन किया जाता है। जैसा कि आपको पता है इवालुएशन मीन्स होता है विकास। विकास किसका? जीवों का, और इसमें इस शाखा में इसी का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है फ्लोरिकल्चर। फ्लोरिकल्चर में सजावटी पुष्पों में संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। जैसा कि आपको पता है फ्लावर मीन्स होता है फूल, और इसे फ्लोरिकल्चर फ्लावर से याद कर सकते हैं।
नेक्स्ट है फॉरेस्ट्री। फॉरेस्ट्री में वनों का अध्ययन किया जाता है। जैसा कि आपको पता है, वनों को इंग्लिश में या वन को इंग्लिश में फॉरेस्ट कहा जाता है। फॉरेस्ट से फॉरेस्ट्री याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है जेनेटिक इंजीनियरिंग। इसमें कृत्रिम जीन का निर्माण एवं स्थानांतरण का अध्ययन किया जाता है। इसे याद करने के लिए यहाँ जीन शब्द दिया है, जीन से जेनेटिक आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है जेनेटिक्स। जेनेटिक्स में अनुवांशिकता एवं विभिन्नताओं का अध्ययन किया जाता है। जेनेटिक्स मीन्स होता है अनुवांशिकता, और यहाँ जेनेटिक्स दिया भी है, तो इस शब्द से आसानी से इसे याद कर सकते हैं, क्योंकि अनुवांशिकता को हिंदी में अनुवांशिकता और इंग्लिश में जेनेटिक्स कहा जाता है। नेक्स्ट है जेरेंटोलॉजी। जेरेंटोलॉजी में आयु के साथ जीवों में होने वाले परिवर्तनों का अध्ययन किया जाता है, इसे आप याद कर लें। नेक्स्ट है हेरिडिटी। हेरिडिटी में पैतृक लक्षणों के संतति में पहुंचने का अध्ययन किया जाता है, यानी कि जो पिता होता है उसके लक्षण कैसे संतति में पहुंचते हैं उसका अध्ययन इसी में किया जाता है। नेक्स्ट है लाइकेनोलॉजी। इसमें लाइकेन का अध्ययन किया जाता है, जैसा कि आप इसे याद कर सकते हैं, लाइकेन से लाइकेनोलॉजी, इस प्रकार इसे आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिम्नोलॉजी। लिम्नोलॉजी में झीलों तथा अलवणीय जलीय पादपों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइकोलॉजी। इसमें कवकों यानी फफूंद का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है माइकोप्लाज्मोलॉजी। इसमें माइकोप्लाज्मा का अध्ययन किया जाता है। इसे भी आसानी से रिलेट कर सकते हैं क्योंकि माइकोप्लाज्मा और माइक्रोप्लाज्मोलॉजी इसे आसानी से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है निमेटोलॉजी। इसमें पादपों के साथ संबंध का अध्ययन करना इसी में आता है, जैसे कि निमेटोड से निमेटोलॉजी याद कर सकते हैं। नेक्स्ट है एग्रोनॉमी। एग्रोनॉमी में फसलों के पादपों के साथ संबंध का अध्ययन किया जाता है, यानी कि फसलों का अध्ययन करना एग्रोनॉमी में कहलाता है एग्रोनॉमी। नेक्स्ट है सिल्वीकल्चर। सिल्वीकल्चर में वनीय वृक्षों तथा उनके उत्पादों का संवर्धन का अध्ययन किया जाता है। अर्थात इसमें कहा गया है कि जो वनीय वृक्ष होते हैं उनसे जो प्रोडक्ट प्राप्त होता है, उत्पाद प्राप्त होता है, उसके साथ इसका अध्ययन करना सिल्वीकल्चर में आता है। नेक्स्ट है पेलियोबोटनी। पेलियोबोटनी में पादप जीवाश्मों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट पेलिनोलॉजी। पेलिनोलॉजी में परागकणों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है, जैसा कि आपको पता है परागकण को पोलन ग्रेन कहा जाता है। पोलन ग्रेन से पेलिनोलॉजी याद कर सकते हैं, रिलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट है पैथोलॉजी। इसमें पादप रोग एवं उनके उपचार का अध्ययन किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है पीडोलॉजी। पीडोलॉजी में मृदा का अध्ययन किया जाता है, उसके संबंध का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पैरासीटोलॉजी, इसमें पोषिता एवं परजीविताओं के संबंध का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइकोलॉजी, इसमें शैवालों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फार्मेकोलॉजी, इसमें औषधीय पादपों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिजियोलॉजी, इसमें विभिन्न पादप एवं जैविक क्रियाओं का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पोमोलॉजी। पोमोलॉजी में फलों के संबंध का अध्ययन किया जाता है एवं फलों का अध्ययन किया जाता है। इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन और आता है, वो आता है कि पोमोलॉजी किस भाषा का शब्द है। जैसे कि सभी को पता है कि लॉजी में जो लॉजी लगा वर्ड होता है उस सारे वर्ड ग्रीक भाषा के होते हैं और यह एक अपवाद है। यह लॉजी लगा वर्ड भी कल्चर के समान है, अर्थात यह लैटिन भाषा का शब्द है, यह एक अपवाद है, इसीलिए यह परीक्षाओं में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टेरिडोलॉजी, इसमें टेरिडोफाइट्स का अध्ययन किया जाता है। फाइटोजियोग्राफी, इसमें पौधों के वितरण एवं उनके कारणों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है स्पेस biology, इसमें अंतरिक्ष एवं वायुमंडल में स्थित पादपों का अध्ययन किया जाता है। इसे इस प्रकार याद कर सकते हैं, अंतरिक्ष को इंग्लिश में स्पेस कहा जाता है, तो यह स्पेस biology दिया गया है। नेक्स्ट है स्पर्मोलॉजी, इसमें बीजों का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट है टेक्सोनोमी, इसमें पादप वर्गीकरण का अध्ययन किया जाता है। जैसे कि आपको पता है टेक्चर मीन्स होता है वर्गीकृत, और इस प्रकार इसे रिलेट करके याद कर सकते हैं टेक्सोनोमी। टेक्सोनोमी में पादपों का जो वर्गीकरण होता है उसी का अध्ययन करना टेक्सोनोमी कहलाता है। इसी प्रकार के आगे के वीडियो देखने के लिए jk agriculture classes को सब्सक्राइब करें, वेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you for watch this video.